बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। Welcome to electronic study YouTube channel. आप सभी को नमस्कार। अपनी इस विज्ञान सिलेबस की अगर हम बात करें तो जो प्रीवियस वीडियो था उसमें हम बात कर रहे थे आपको आ, कुछ आपके साउंड वेव्स के बारे में हम बता रहे थे। यहाँ पर श्रव्य तरंगे, पराश्रव्य, अपश्रव्य तरंगे क्या होती हैं, इन सभी के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। अगर आज के हम अपने प्रकरण की बात करें तो यहाँ पर कंपन की कला करके लिखा हुआ है, फेज ऑफ वाइब्रेशन। और यहाँ पर कंपन की कला क्या है, आयाम क्या है, एम्पलीट्यूड क्या है, आवर्तकाल क्या है, आवृत्ति क्या है, उन सभी के बारे में हम बात करेंगे। तो ऐसे में अगर हम बात करें कंपन की कला, अपने इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आखिर फेज ऑफ वाइब्रेशन को हम कैसे परिभाषित करते हैं, तो ये कहते हैं कि आवर्त गति में कंपन करते हुए किसी कण की किसी क्षण पर स्थिति व गति की दिशा को जिस जिस राशि को, मतलब जिस राशि के द्वारा, या आप यूँ कह लें कि दिशा को जिस राशि के द्वारा हम रिप्रेजेंट करते हैं उसे उस क्षण पर उस कण का कंपन की कला कहते हैं। तो अब इसे समझिए, ये तो वो चीज़ थी जो मैंने पढ़ी, जो चीज़ लिखी हुई है। बहुत अच्छे से ध्यान दें। आवर्त गति, यहाँ पर एक पीरियोडिक मोशन की बात की है, कंपन करते हुए, वाइब्रेशन करते हुए। अगर हम किसी कण के किसी स्थिति पर, किसी क्षण पर, मतलब किसी भी पल अगर किसी कण की स्थिति और गति की दिशा को, जो भी उसकी लोकेशन है, किसी भी पल किसी कण का जो भी उसकी लोकेशन है, जो कि उसकी स्थिति है, जो भी, और गति की दिशा को हम जिस राशि, जिस आप यूँ कह लें क्वांटिटी से ऐसे में रिप्रेजेंट करते हैं, वो क्या हो जाती है, उसे ही हम कंपन की कला कहते हैं। अब यहाँ पर तीन चीज़ें आपको, चार चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। एक कण हो गया, दूसरा क्या हो गया, क्षण, कण हो गया किस क्षण पर, तीसरी चीज़ है आपकी गति, और चौथी चीज़ है गति की दिशा। स्थिति तीसरी है और चौथी है गति की दिशा। ये चार चीज़ें आप याद रखिए। कंपन की कला का परिभाषा या जो ये परिभाषित किया गया है वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। एम्पलीट्यूड की बात कर लेते हैं, आयाम क्या है। कहते हैं दोलन करने वाली वस्तु का अपनी माध्य स्थिति से महत्व से महत्तम विस्थापन को ही दोलन का आयाम कहते हैं। अब ये माध्य स्थिति क्या है, जब कुछ इस तरीके से अगर हम इसे माध्य स्थिति मानते हैं तो ये कितनी दूरी तक इधर जाती है लेफ्ट में, कितनी राइट जाएगी, कितनी लेफ्ट, कितनी राइट जाएगी। तो ये जो दोलन का ये जो ऑसिलेशन है, इसी के हम ऑसिलेशन का एम्पलीट्यूड कह देते हैं और इसे हम स्मॉल ए से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर संचरण की दिशा और तरंगदैर्घ्य दोनों में जो संबंध दिखाया है उसे आप बहुत अच्छे से देख पा रहे होंगे कि अगर wavelength ये है, ये संचरण की दिशा है, तो किस तरीके से कितना, ये आपकी माध्य स्थिति है, इधर कितना गया, नीचे ऊपर नीचे कितना जा रहा है, उस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है एम्पलीट्यूड। आपसे आवर्तकाल टाइम पीरियड के बारे में बोला है तो माध्यम का कंपन करता हुआ कोई एक कण एक कंपन पूरा करने में जितना समय लेता है, सीधा सा है एक कंपन करने में किसी कण के द्वारा लिया गया समय आवर्तकाल कहलाता है। इसे हम कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं, जैसा कि यहाँ पर बताया हुआ है। अगर हम बात करें wavelength यानी कि तरंगदैर्घ्य को, तो कैसे परिभाषित करेंगे? माध्यम के किसी कण के एक कंपन पूरा किए जाने पर तरंगे जितनी दूरी तय करती हैं। अब वो कण एक कंपन पूरा कर रहा है, कुछ समय ले रहा होगा, आपने आवर्तकाल कह दिया, तो एक कंपन पूरा किए जाने पर तरंग जितने डिस्टेंस को कवर कर रही होगी, ट्रेवल कर रही होगी, उसे हम wavelength कह देते हैं। यहाँ पर कहा है इन्होंने, चूँकि ट्रांसवर्स और ट्रांस, जब हम लॉन्गिट्यूडनल वेव्स और ट्रांसवर्स वेव्स की बात करते हैं तो ये कहते हैं कि अनुप्रस्थ तरंगों में दो क्रमागत श्रृंगों और गर्त, यानी कि ये आपका क्रस्ट और जब हम गर्त की बात करते हैं तो डीप करके जो भी आप कह सकते हो, है ना, ये श्रृंग हो गया ऐसे, नीचे गया तो डीप प्रकार का। तो गर्तों के बीच दूरी तथा अनुदैर्ध्य तरंगों में दो क्रमागत संपीड़न या विरलन के बीच में तरंग दैर्ध्य हमें देखने को मिलती है। देखिए फिर से समझिए, दो तरंगों के बीच में एक लाइन ऐसे गई, ये कुछ इस तरीके से अगर हमने रिप्रेजेंट किया, इसको हम श्रृंग बोलते हैं, ये श्रृंग बोलते हैं, ये वन हो गया, ये टू हो गया, और यहाँ पर महाराज स्क्रीनशॉट मत आओ एक मिनट। और जब हम गर्त की बात करते हैं तो ये ए हो गया और ये बी हो गया। अब इनके कहने के हिसाब से जब हम बात करते हैं दो गर्तों के बीच की दूरी, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर इन्होंने कहा हुआ है अनुदैर्ध्य तरंगों में अनुप्रस्थ में दो क्रमागत श्रृंगों अथवा गर्तों के बीच की दूरी और अनुदैर्ध्य तरंगों में दो क्रमागत संपीड़न या विरलन के बीच की दूरी, ठीक है, इसे ही हम तरंग दैर्ध्य कह देते हैं। तो इनके इनके बीच की दूरी, इनके इनके बीच की दूरी, ठीक है। आप इसे क्या कहते हैं अब नेक्स्ट उसमें आवृत्ति या फ्रिक्वेंसी की बात की हुई है। माध्यम का एक कण, माध्यम का कोई भी कण है या माध्यम का कंपन करता हुआ कोई एक कण एक सेकंड में जितने कंपन करता है। अब यहाँ एक सेकंड में आवृत्ति का मतलब ही होता है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कि कितनी बार रिपीट किया, कितनी बार रिवाइज किया, किसी चीज़ को रिपीट किया, आप समझ रहे हैं, पुनरावृत्ति जिसे कह देते हो। तो एक सेकंड में जितना भी कंपन कर रहा है, ऐसे ऐसे जितना भी कंपन कर गया एक सेकंड में, उसे हम लोग क्या बोल देते हैं, फ्रीक्वेंसी बोल देते हैं। ये small N equal to one upon T होता है। ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा न्यूमेरिकल भी इस पर दे देते हैं आपको निकालने के लिए, फाइंड आउट करने के लिए। टी आवर्तकाल है और स्मॉल एन जो लिखा हुआ है ये आपका क्या है, आवृत्ति है, फ्रीक्वेंसी है। तरंग का वेग अगर फाइंड आउट करते हैं तो एन इंटू लैम्डा बना हुआ है। ये वाला जो साइन होता है कुछ इस तरीके से जो बना है, इसे हम लैम्डा बोल देते हैं। क्या बोलते हैं, लैम्डा। ओके, अब यहाँ पर लैम्डा इक्वल टू क्या लिख दिया है, we upon N करके लिख दिया है। ये वेलोसिटी हो गया और एन क्या है, आवृत्ति है। ये फॉर्मूला भी याद रखिएगा, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना आपका इंपॉर्टेंट है n equal to one upon T. इसे बहुत अच्छे से याद रखें। आगे चलते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन उन्होंने दे रखा है, एक सवाल दे रखा है जिसको आप यहाँ से समझ सकते हैं, और ये lambda equal to V upon N पर ही दिया हुआ है। कहते हैं यदि किसी रेडियो स्टेशन की प्रकाशित तरंगों की आवृत्ति five into ten to power sixteen hertz है तो उसकी तरंगदैर्घ्य बताइए। और तरंगदैर्घ्य को हम लैम्डा से ही रिप्रेजेंट करते हैं, ये चीज़ अभी मैं ऊपर बताना भूल गया था, इसे नोट करिएगा, ठीक है। लैम्डा से ही रिप्रेजेंट करेंगे तो यहाँ पर रेडियो तरंगों की चाल three into ten to power eight metre per second, ये प्रकाश की चाल के हिसाब से लिखा हुआ है यहाँ पे। अब आपको एन की वैल्यू पता है five into ten to power sixteen hertz दिया हुआ है, और वी की वैल्यू पता है velocity three into ten to power eight. Lambda की वैल्यू तो निकल आएगी ना अब आराम से, we upon N करके आप आराम से इसे जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए डिवाइड करके बाकायदा किया हुआ है। देखिए मैं आपको बता दूं ये क्या लिखा है आपका, three into ten to the power eight divide by five into ten to the power sixteen. बहुत अच्छे से याद रखें, इस वाला चूंकि सिक्सटीन नीचे ज़्यादा है और एट ऊपर कम है तो ये माइनस में एट आएगा, ये माइनस हो जाएंगे ना आपका। और फिर फाइव को थ्री को अगर हम फाइव से डिवाइड करते हैं तो पॉइंट सिक्स हमें देखने को मिलेगा, चूँकि तीन बटे पाँच पॉइंट लगाया जीरो बढ़ा है, पाँच छक्के तीस, पॉइंट सिक्स आएगा, ठीक है, ओके। अच्छा फिर आगे क्या किया है इन्होंने, point six into ten to power minus eight भी लिख सकते हैं, और अगर हम इस पॉइंट को हटाते हैं तो यहाँ पर एक और बढ़ जाएगी डिजिट, तो माइनस नाइन हो जाएगा और यहाँ से पॉइंट हट जाएगा, तो ये six into ten to power minus nine. और आपका तरंगदैर्घ्य जो है वो दूरी ही तो होता है, दूरी को मीटर में नापते हैं तो मीटर, यहाँ पर यूनिट को लगाना बिल्कुल से ना भूलिएगा जो मात्रक बोला हुआ है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर इंटेंसिटी, लाउडनेस को लेकर के बात की है, क्या है तो तीव्रता ध्वनि का वह लक्षण है जिसमें ध्वनि धीमी, मंद, तीव्र, प्रबल सुनाई देती है। मात्रक क्या होता है, माइक्रोवाट मीटर लिखा है, और यहाँ पर एक प्रयोगात्मक मात्रक बेल करके लिखा है, क्या है, बी ई एल। कहते हैं कि बेल के दसवें भाग को ही हम डेसिबल बोलते हैं। अगर आपको याद हो, आप यही पढ़ते आए हो, आप में से कई बच्चे होंगे जो फर्स्ट टाइम इसे समझ रहे होंगे यहाँ पे, हम्म, कि प्रयोगात्मक मात्रक इसका बेल करके होता है, और इसी बेल का दसवां भाग डेसिबल करके होता है, जो हमेशा आपसे ई वी एस में, एस एस टी में सब जगह पूछ लेता है। क्या पूछता है कि भाई ध्वनि की तीव्रता को आप कैसे मापते हैं, ठीक है, आपका डेसिबल में। कहते हैं ध्वनि स्रोत की शक्ति स्रोता और श्रोता और स्रोत के बीच में दूरी बोला हुआ है, छत है, फर्श व दीवारों पर या उस पर से होने वाले आपके परावर्तनों पर निर्भर करता है। अगर हम ये फाइंड आउट करने की कोशिश करें कि इंटेंसिटी ऑफ साउंड, ध्वनि की तीव्रता कितनी कुछ है, ओके, तीव्रता एक दो तरीके से इन्होंने बताया हुआ है, एक तो पावर कितनी है शक्ति, और दूसरा सोर्स और ऑडियंस जो टारगेट है उसके बीच में दूरी क्या कुछ है।
अब यहाँ की अगर हम बात करें, ये क्वेश्चन यहाँ से अक्सर कैसे पूछता है आपसे, कहते हैं यहाँ पर एक तरफ आपका लिखा है सोर्स ऑफ साउंड और एक तरफ तीव्रता डेसिबल में दिया हुआ है कि डेसिबल में उसकी तीव्रता क्या होगी। साधारण बातचीत अगर हम करते हैं तो 40 से 60 डेसिबल के बीच में आवाज़ रहती है। अगर यहाँ पे बातचीत हम जोर से करते हैं तो 50 टू 60 लिखा हुआ है। ट्रक है, ट्रैक्टर है, 90 से 100 लिखा हुआ है यहाँ पे। आपसे अगर ऑर्केस्ट्रा की बात करें तो 100 से तो 110 है। विद्युत मोटर में 110, श्वसन की बात करें तो 10 लिखा हुआ है। पत्तियों के सरसराहट भी 10 लिखा हुआ है। यहाँ पर अगर भोजनालय, शांत भोजनालय, पुस्तकालय सभी का आपका डिजिट आगे लिखा हुआ, तेज बारिश हो रही है, ठीक है, तो क्या कुछ होगा। घरेलू स्वचालित मशीन 90 के आसपास है। बस की बात की जाए तो 85 टू 90, रेलगाड़ी की अगर मैं सिटी की बात करूँ तो 110 है, सायरन 150, वायुयान 120 टू 140 और सबसे तेज रॉकेट इंजन 180 से 195। तो आपसे ये पूछ लेते हैं ऐसे में कि पत्तियों के सरसराहट या श्वसन कितना डेसिबल आपको देखने को मिलने वाला है, तो डेसिबल होगा आपका कितना, जी हाँ, 10-10 करके लिखा हुआ है ये है। तो ये इसका आप स्क्रीनशॉट भी ऐसे में ले सकते हैं। अभी यहाँ से सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं बहुत अच्छे तरीके से, और इसे आप नोट ज़रूर कर लें। अपने नोट्स ऐसे में आप बनाते चलें, बहुत ही शानदार होंगे अगर आप खुद से चीज़ों को लिख लिख के पढ़ते हैं। टेलीग्राम चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी से जुड़े रहें। अभी हम विज्ञान कंप्लीट करवा रहे हैं आपका थ्योरी का कोर्स। आपको एम सी क्यूज़ जल्दी ही मिलेंगे क्योंकि अभी विज्ञान जो है हम कंप्लीट करने वाले हैं, ख़त्म होने वाला है ये। और ऐसे में उसके बाद बाकी भी सब्जेक्ट्स आपके सुपर टेट के आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। यहाँ पर आगे इन्होंने बोला हुआ है, जब हम बात करते हैं पिच की, आखिर हम पिच या तारत्व को कैसे परिभाषित करते हैं। कहते हैं जब पिच या तारत्व की बात करते हैं तो स्वर का या सुर का जो तीखापन होता है उसको बताने वाला ध्वनि का एक गुण ही तारत्व कहलाता है। क्या है, साउंड की एक प्रॉपर्टी है जो कि हमारे जो सुर होता है, हमारा तीखापन है, उसमें आवाज़ पतली है, मोटी है, क्या कुछ है, आप समझ रहे हैं, उसके हिसाब से वो जो है बताया गया। इसका प्रयोग ध्वनि को आवृत्ति के अनुसार क्रमबद्ध करने में होता है। फिर कहते हैं तारत्व ध्वनि का वह लक्षण है जिसके कारण ध्वनि को मोटा रैप करके लिखा है या तीक्ष्ण यानी कि श्रिल कहा जाता है। तारत्व आवृत्ति पर निर्भर करता है, इसकी भी डिपेंडेंसी फ्रीक्वेंसी पर होती है। आवृत्ति जैसे जैसे बढ़ती है वैसे वैसे ध्वनि का तारत्व जो है वो बढ़ता जाता है और ध्वनि तीक्ष्ण या पतली होती जाती है। जैसे बच्चों और स्त्रियों की पतली आवाज़ तारत्व अधिक कारण, तारत्व के अधिक होने के कारण ही होती है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। आपसे पूछते हैं कि आखिर ऐसे में पतली आवाज़ होने का रीज़न कारण क्या है, तो तारत्व का अधिक होना ही कारण है उनकी पतली आवाज़ का। पुरुषों की मोटी आवाज़ तारत्व कम होने के कारण होती है। आगे कहते हैं चिड़िया की आवाज़ सोनोमीटर के पतले तने हुए तार से निकलने वाली ध्वनि, मच्छरों की भनभनाहट है आदि तारत्व ध्वनियों के ही उदाहरण हैं। उन्हीं की, उन्हीं के उदाहरण में एग्जाम्पल में हमें ये देखने को मिलेंगे।
गुणता क्या है? ध्वनि का या quality या गुणता की जब हम बात करते हैं, गुण नहीं है ये गुणता है, quality है क्या आखिर ये? ध्वनि का वह लक्षण जिसके कारण समान तीव्रता और समान तारत्व की ध्वनियों में अंतर प्रतीत होता है। तीव्रता अगर समान है और आपका अगर पिच की बात करें हम ऐसे में, वो आपका समान है तो उनमें अंतर जो है ये प्रतीत होता है, के कारण कोई स्वर यानी टोन एक ही आवृत्ति का नहीं होता है। गुणता की भिन्नता के कारण ही हम अपने परिचितों की आवाज़ पहचान लेते हैं। देखो जी कितना बढ़िया पॉइंट लिखा है ये। हम्म? अगर ये भिन्नता ना होती तभी तो आवाज़ पहचान जाते हो कि अम्मा बोलेंगे पप्पा, है नहीं, चाचा बोलाइन दादा, क्या भाई। मैंने आपसे कहा कि इसी की भिन्नता के कारण हम दो वाद्य यंत्रों से उत्पन्न समान तीव्रता का समान आवृत्ति की ध्वनियों को स्पष्ट रूप से पहचान लेते हैं। अब उस तीव्रता भी समान है, आवृत्ति भी समान है सब, लेकिन आप पहचान लोगे कि आवाज़ ये कहाँ से आ रही है, किस ध्वनि यंत्र से आ रही है। तो ये गुणता ही है जो इन सभी चीज़ों को रिप्रेजेंट करती है या उनके बारे में क्या करती है, हमें बताती है। फिर यहाँ पर इन्होंने एक पॉइंट लिखा हुआ है, कहते हैं म्यूजिकल इंटरवल क्या है, स्वर अंतराल। जब कोई वाद्य यंत्र केवल एक ही आवृत्ति की ध्वनि उत्पन्न करता है तो उसे हम स्वर बोल देते हैं। कहते हैं ना स्वर बहुत अच्छा है, सारी चीज़ें ऐसे में दो स्वरों की आवृत्तियों के अनुपात को ही स्वर अंतराल बोल देते हैं। अब आवृत्तियों के अनुपात की बात की है, ठीक है, यहाँ पर रेशियो की बात की है, इसे भी याद रखिएगा। ये echoism क्या है? echoism अनुरणन करके लिखा हुआ है। किसी बड़े हॉल में उत्पन्न होने वाली ध्वनि दीवारों से बारंबार परावर्तन यानी रिफ्लेक्शन के कारण काफ़ी समय तक बनी रहती है, जब तक कि यह इतनी कम न हो जाए कि हमें सुनाई न पड़े। यही बारंबार परावर्तन जिसके कारण ध्वनि का स्थायित्व होता है, उससे हम लोग echoism बोलते हैं। आपने सुना होगा ना, अरे echo आ रही है, फोन करते हैं तो पता लगा उन्हीं की आवाज़ फिर से आ रही है, सुनाई दे रही तो कह रहे echo. तो echoism, इसी में I S M करके जोड़ दिया है, echo में ही echoism हो गया। किसी सभा है, भवन है, बड़े हॉल में अत्यधिक अनुरणन अत्यंत अवांछनीय है। अनुरणन को कम करने के लिए अब एक बात बताइए, पता लगा हॉल में बोल रहे हैं, भाषण चल रहा है, तो उन्हीं का आवाज़ उन्हीं को गूंज के सुनाई दे रही है, तो ये अवांछनीय है, मतलब ये इसकी ज़रूरत नहीं होती है इतना। कहते हैं कि echoism को कम करने के लिए छतों और दीवारों पर ध्वनि अवशोषक पदार्थों जैसे संपीड़ित फाइबर बोर्ड बोला हुआ है या खुरदरे प्लास्टर और पर्दे लगे हुए होते हैं। खासकर अगर हम सिनेमा हॉल की बात करें, वहाँ पर ये चीज़ें बहुत ही मजबूत तरीके से लगी हुई होती हैं, जिससे कि ये जो echoism है ये सुनाई न दे। अदरवाइज़ पता लगा आवाज़ गूंज रही है, पचास ठो माइक उसमें स्पीकर्स लगे हैं और वो भी क्या है आपका, सारी चीज़ें गूंज रही हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या चल रहा है। हुँ?
ध्वनि का परावर्तन यानी कि रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड की इन्होंने बात की हुई है। अब जब हम रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड की बात करते हैं, जिस प्रकार प्रकाश किसी चमकीली सतह से परावर्तित होता है, उसी प्रकार ध्वनि भी पहाड़ी भवनों से टकरा करके वापस आती है। किसी पहाड़ी या घने जंगल में या ऊंचे स्थान पर बोले गए शब्द echo या गूंज के रूप में सुनाई देते हैं। आप देखिए ना, खाली पहाड़ी है, ऊपर चट्टान पे चढ़ के बोलिए तो लगेगा एकदम फिर से आवाज़ आपकी कई बार आ रही है, है नहीं? एक बार आपने बोला hello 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 hello, है ऐसे एकदम से धीमी धीमी होती चली जाएगी। ये चीज़ ऐसे भी है जैसे खाली कुआं है, आप वहाँ पर जा कर के बोले तो ये सारे आपको जगह जो है वो ऐसे में दिखाई दे, अ, मतलब जगह है जहाँ पर आप बोलेंगे तो वो फिर से चीज़ें आपको धुनाई दे, सुनाई देती हैं। ऐसे में ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे प्रकाश परावर्तित होता है, यहाँ पर ध्वनि का परावर्तन यानी कि रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड जो है वो हमें देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है कि आखिर जब हम बात करते हैं प्रतिध्वनि या echo की, तो echo क्या है? कहते हैं किसी उचित परावर्तक वस्तु जैसे किसी इमारत है, पहाड़ से टकराने के बाद पुनः सुनाई पड़ने वाली ध्वनि प्रतिध्वनि कहलाती है। हमारे मस्तिष्क में ध्वनि की संवेदना लगभग 0.1 सेकंड तक बनी रहती है। स्पष्ट प्रतिध्वनि हेतु देखिए कितना टाइम दिया है, 0.1। कहते हैं स्पष्ट प्रतिध्वनि हेतु मूल ध्वनि व परावर्तित ध्वनि के बीच कम से कम 0.01 सेकंड का समय अंतराल अवश्य होना चाहिए। अगर हम स्पष्ट echo सुनना चाहते हैं तो बोला हुआ है। स्पष्ट echo सुनने के लिए अवरोधक की ध्वनि स्रोत से न्यूनतम दूरी 17.2 मीटर अवश्य होनी चाहिए। ये मीटर नोट कर लो भाई, ये इंपॉर्टेंट है आपका। ओके, दूरी कितना होना चाहिए, कितना समय लगता है, 0.01 सेकंड बोला हुआ है। कहते हैं यह दूरी वायु के ताप के साथ बदल जाती है क्योंकि ताप के साथ ध्वनि के वेग में भी परावर्तन हो जाता है। तो इसमें जो वातावरणीय कारक है वो भी इसे प्रभावित करते हैं। कुल मिलाकर के यही बात यहाँ पर समझाई जा रही है, कही जा रही है। बात करते हैं ये, जब हम बात करते हैं यहाँ से डॉपलर इफेक्ट के बारे में, एग्जैक्टली क्या है डॉपलर इफेक्ट कि भाई किसने दिया, क्या कौन सी चीज़ें हैं जिसकी स्टडी हम इसमें करते हैं या किस तरीके से ये हमारे लिए उपयोगी है, इसके बारे में हम अगले वीडियो में अपने बात करेंगे। लाइक और शेयर आप कर दीजिएगा, बाकी तक भी इस वीडियो को आप ज़रूर पहुंचाएं। मिलेंगे आपसे जल्दी ही, शुक्रिया आप सभी का।